दिल्ली का जो सेंट्रल जेल है, वहाँ पे जो कैदी लोग को जो पगार मिलता है, उससे भी कम पगार में यहाँ पे हमारे भिवंडी के मजदूर भाई बहन काम कर रहे हैं, मजबूरी में कर रहे हैं, क्योंकि उनके पास कोई रास्ता नहीं है।
नमस्कार, आदाब। आइए बात करते हैं भिवंडी लोकसभा की। भिवंडी लोकसभा की हद में नेताओं की अपनी अपनी सभा भी बड़े ज़ोरों पर चल रही है। हालांकि अभी किसी भी उम्मीदवार ने फॉर्म नहीं भरा है क्योंकि अभी वो समय नहीं हुआ। हालांकि महाराष्ट्र में आज वोटिंग का पहला दिन भी है। बहरहाल पूरे देश में लोकसभा का चुनाव घोषित हो चुका है और अपने अपने स्तर पर अपने अपने समय समय पर आप वोटिंग भी जहां हैं करेंगे या कर रहे होंगे। आज हम बात करेंगे भिवंडी लोकसभा में कुछ ऐसे उम्मीदवारों में से एक की। कपिल पाटिल पिछले दस सालों से यानी दो बार लोकसभा के मेंबर रहे, यानी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, मंत्री भी रहे। उनका काम कार्यकाल भी आपके सामने है। उसके बाद बाल्या मामा आपके सामने हैं। उसके बाद नीलेश सांबरे। ये तीनों नाम हमारे चैनल पर एक के बाद एक आता रहा है, उनकी जानकारी भी हम देते रहे हैं। ख़ास बात यह है कि आज हम जिससे बात करने वाले हैं, अगर टेक्नोलॉजी की बात करें या कुछ ऐसी साइडों की बात करें जो पब्लिक के काम आए, वैसा इन तीनों में से शायद ही किसी के पास होगा। अगर होगा तो मुझे नहीं मालूम। बहरहाल अगर वो बताएंगे तो ज़रूर हम इन्हें, उन्हें भी अपने चैनल पर लाएंगे। इस वक्त मेरे साथ में शंकर मुटकिरी जी हैं, एडवोकेट हैं। ख़ास बात, शंकर जी, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। और मेरा सबसे पहला सवाल आपसे यही है कि भिवंडी लोकसभा में मौजूद मतदाता आपको वोट क्यों दें?
आ, पहले तो मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। आपने एडवोकेट बोला, मैंने एलएलबी दो साल किया है, बी कॉम एलएलबी किया है। मैं रहता हूँ भिवंडी में, भिवंडी की नस से जानता हूँ। भिवंडी में मेरा जन्म हुआ है और लास्ट चार पीढ़ियों से हम भिवंडी में रहते हैं। तो भिवंडी की जनता जो ऑलरेडी जो लीडर्स हैं उनसे त्रस्त है। उन्होंने जो जो काम करना चाहिए था भिवंडी की विकास के लिए, भिवंडी की जनता के लिए और देश की भलाई के लिए, वो उनसे हुआ नहीं है। इन सब के कारण इन जो नेता लोग हैं उनसे जनता त्रस्त है।
जनता त्रस्त का मतलब दर्शक या ये वीडियो जहाँ तक जाती है वहाँ तक देश की क्या हालत है, नेताओं की क्या हालत है, सबको पता है। मगर अब नए नए लोग इस फील्ड में उतर रहे हैं क्योंकि जो पहले से मौजूद हैं वो काम नहीं कर रहे हैं। भिवंडी शहर की हालत तो आपको भी पता है, मुझे भी पता है और इस वक्त हमारे साथ शंकर मुटकिरी जी मौजूद हैं, उन्हें भी पता है क्योंकि उनका जन्म यहाँ हुआ है, तो बहुत कुछ इन्होंने देखा होगा। अच्छा, आपकी पढ़ाई यहाँ कहाँ पर हुई है, आपके एजुकेशन?
मैं भिवंडी में बी एन एन कॉलेज में पढ़ा हूँ और मैं विद्या भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस का एक स्टूडेंट विंग है विद्यार्थी परिषद, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का मैं कॉलेज सेक्रेटरी रहा हूँ। तो मैंने छात्र आंदोलन में भी हिस्सा लिया है, इसके अलावा कश्मीर आंदोलन में लिया है। और जहाँ तक मेरा खुद का यहाँ पे जो समाज सेवा का काम है, तो मैं तेलुगु समाज से आता हूँ। तेलुगु समाज का मैं नीलकंठेश्वर देवस्थान है पद्मानगर में, वहाँ पे मैं लस लास्ट ग्यारह साल से चीफ ट्रस्टी हूँ। मैंने देखा भिवंडी का जो जिसको भिवंडी हम लोग कहते हैं मैनचेस्टर बोलते हैं, कपड़ों की नगरी को बोलती है, वस्त्रोद्योग नगरी बोलती है, लेकिन केंद्र सरकार की नीतियों की वजह से यहाँ का जो वस्त्रोद्योग है बर्बाद की बर्बादी के कगार पे खड़ा है। तो यहाँ पे जो रोजगार के लिए बहुत सारे लोग अपना अपना रोजी रोटी करने के लिए आजू बाजू के जो गोडाउन है वहाँ पे काम कर रहे हैं। लेकिन मैंने लास्ट टाइम में आपको पत्रकार परिषद में मैंने बताया था कि दिल्ली का जो सेंट्रल जेल है वहाँ पे जो कैदी लोग को जो पगार मिलता है उससे भी कम पगार में यहाँ पे हमारे भिवंडी के मजदूर भाई बहन काम कर रहे हैं, मजबूरी में कर रहे हैं क्योंकि उनके पास कोई रास्ता नहीं है। तो इसको मैं मद्देनज़र रखते हुए मैंने भिवंडी असंगठित कामगार संगठना का शुरुआत किया है, जिसमें भिवंडी और आसपास के जितने भी ग्रामीण क्षेत्र के लोग हैं, शाहपुर से भी लोग हैं, मुरबाड से भी लोग हैं, उन सबको एक इकट्ठा करके ये लोग लगभग सात लाख के लोग आसपास लोग हैं, इनको एक करके मैंने भिवंडी असंगठित कामगार संगठना का स्थापना किया है। इनके माध्यम से मैं यहाँ की जो असंगठित कामगार है, इनका पगार बढ़ाने के लिए सबसे बड़ा आज का मुद्दा जो है महंगाई का मार है। महंगाई से पूरा भिवंडी त्रस्त है, पूरा देश त्रस्त है। तो इनको अगर, और भिवंडी में सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है टोरेंट का पावर है, टोरेंट के पावर में भी भिवंडी का पूरा त्रस्त है। तो इनको अगर बचाना है, कुछ करना है, अगर भिवंडी को, भिवंडी की जनता की कुछ सेवा करनी है तो इनका पगार बढ़ाना पड़ेगा। इनका, इनकी जो माली हालत है इसको बढ़ाना है तो पगार बढ़ाना पड़ेगा, जो इनका हक है। तो उसके लिए मैं भिवंडी असंगठित कामगार संगठना के ओर से इनका पगार बढ़ाने का मैं आंदोलन कर रहा हूँ।
अपने दर्शकों को बता दूं कि मानचेस्टर जो सेंटेंस है ये विदेश में है और हम जहाँ बैठे हैं ये भिवंडी शहर, ये हमारे देश हिंदुस्तान का मानचेस्टर है। कपड़ा नगरी का ये शहर पूरे देश में जितना कपड़ा तैयार होता है उसका 31% कपड़ा भिवंडी शहर से तैयार होकर देश विदेश में जाता है। मगर भिवंडी शहर की जो हालत है इतनी ज़्यादा ख़तरनाक हो चुकी है, आधे लूम बंद हो चुके हैं और मोती उद्योग भी यहाँ था, ये भी करीब करीब ख़त्म हो चुका है। लोग बेरोज़गारी के कगार पर पहुँच चुके हैं। केंद्र सरकार और राज्य सरकार की नीतियाँ समझ के बाहर हैं, इसलिए यहाँ लोग परेशान हैं और इसी दर्द को लेकर शंकर मुटकरी जी मैदान में हैं। मेरा एक सवाल आपसे और था कि जैसे आप एबीवीपी में जुड़े थे तो वो एक आरएसएस यानी बीजेपी वगैरह का एक विंग है, तो एक उम्मीदवार तो आप हैं, तो फिर कपिल पाटिल साहब भी उम्मीदवार हैं, तो ऐसा नहीं लगता कि वोट बढ़ जाएगा?
देखो, अपना जो देश है ये लोकशाही प्रधान देश है। बाबा साहेब अंबेडकर जी ने हमको अधिकार दिया है, कोई भी चुनाव लड़ सकता है। तो मैं तो लास्ट एक साल से कोशिश कर रहा हूँ अपनी आ, समाज के लोगों से, मेरे जो कार्यकर्ता से, वो लोग से मुझे प्रोत्साहन मिला है और मैं भिवंडी और भिवंडी की सेवा करने के लिए और देश की सेवा करने के लिए ये लोकसभा चुनाव लड़ रहा हूँ।
अच्छा, आपके समाज का वोट यहाँ कितना होगा? जैसे पद्मानगर क्षेत्र जो है,
पूरा भिवंडी लोकसभा क्षेत्र में ढाई लाख के आसपास हमारा तेलुगु समाज का मतदान है।
तेलुगु समाज का, तो तेलुगु समाज की तरफ से पहली बार लोकसभा का कोई उम्मीदवार मैदान में आया?
हाँ जी, पूरा आज तक का आ, कोई, क्योंकि हम लोग जो यहाँ पे आए हैं, तेलुगु समाज जो है ये अपना रोजी रोटी के लिए आया है। हमारा जो मेन जो है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से हम लोग आते हैं, लेकिन अपनी रोजी रोटी के के लिए यहाँ पे हम लोग भिवंडी में स्थायी हुए हैं। हमारे पूर्वज जो है, बाप दादा यहाँ पे आए और रोजी रोटी के लिए यहाँ पे काम कर रहे हैं। तो हमारे यहाँ पे बहुत सारे नेता लोग हैं, बहुत सारे पैसे वाले लोग हैं, वो चाहते हैं लेकिन किसी ने शुरुआत नहीं की और भगवान ने मुझे एक मौका दिया है आप लोग की सेवा करने का, इसके लिए मैं आपके सामने हूँ।
हालांकि देखा जाए तो भिवंडी शहर का पद्मानगर का जो क्षेत्र है तेलुगु समाज का, तेलुगु समाज के नाम पर राजनीति करने वाले इस इलाके में कई कामयाब नेता भी मौजूद हैं। बहरहाल इन्हीं के बीच से इन्हीं का एक बेटा, इन्हीं का एक भाई अब मैदान में है, तो कहीं ना कहीं तेलुगु समाज के लोग ज़रूर पीछे खड़े होंगे और दूसरे समाज के लोग जहाँ तक इनके अपने ताल्लुकात होंगे वो भी खड़े होंगे। और चुनाव लड़ना, हक की बात करना, आवाज़ उठाना, ये हर इंसान का अपना हक है। ये बाबा साहब आम्बेडकर ने ये हक कानून के हिसाब से दिया भी है और माना भी जाता है। दिल्ली ये पूरी दुनिया में मशहूर है, पूरी दुनिया के टारगेट में भी रहता है, क्योंकि लोग देखना चाहते हैं पार्लियामेंट क्या है या हमारा जो सिस्टम है लोकतंत्र का कैसे चलता है। और देखने के लिए तो लोग जाते ही रहते हैं, मगर उसमें अंदर जाने के लिए भी लोगों की सोच होती है। तो मेरी दुआ है कि आप आगे बढ़ो। तो आप अगर वहाँ पहुँचोगे तो देश के लिए आप क्या सोचोगे जो देश के हित में हो?
मैं आपके माध्यम से भिवंडी की जनता से, भिवंडी लोकसभा क्षेत्र के सभी मतदाता बंधु बंधु भगिनों से विनम्र आह्वान करता हूँ। मैं मैंने जो रिसर्च किया है, मैं फाइनेंस कंसल्टेंट हूँ, मैं वित्तीय सलाहकार हूँ। लास्ट अठारह साल से मैं फाइनेंस सेक्टर में काम कर रहा हूँ। मैं इस सेक्टर से देश की सेवा करने के लिए मैंने देश के आर्थिक क्षेत्र में कुछ संशोधन किया है, जिसमें लोन कार्ड एक बनाया है मैंने, जिसका कॉपीराइट पेटेंट है। इसके ये ना मैं भारत सरकार को मैंने प्रपोजल भेजा है। अगर ये लागू हो गया तो ये वर्ल्ड का पहला लोन कार्ड होगा। इससे देश को, भारत सरकार को हर साल साठ हज़ार करोड़ का मुनाफा होगा और डेढ़ लाख लोग डायरेक्ट इसको नौकरी मिलेगी, डेढ़ लाख लोगों को रोज़गार मिलेगा। इसके अलावा जो बैंकों में लोगों के जो डिपॉजिट्स होते हैं, मोदी सरकार ने दो लाख से पाँच लाख तक कर दिया है, लेकिन पाँच लाख के ऊपर भी जितने डिपॉजिट्स होते हैं उनको कोई सिक्योरिटी नहीं है। तो उसके लिए मैंने कुछ संशोधन किया है, वो प्रपोजल मैंने भारत सरकार को, जो बैंकों में डिपॉजिट्स होता है उसका इंश्योरेंस के लिए मैंने एक प्रपोजल भेजा है।
भेजा है।
इसके अलावा जो देश में जो लोन्स दिए बांटे जाते हैं, आप जैसा अभी देखते हैं हर दो चार छः महीने में कोई बैंक डूब जाती है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि लोन देने का जो सिस्टम है इसका कोई प्रावधान नहीं है। तो मैंने लोन इंश्योरेंस सेक्टर में एक इंश्योरेंस रेगुलेटरी बोर्ड है, वैसा ही लोन सेक्टर में loan regulatory board of India बनाने के लिए मैंने प्रपोजल दिया है भारत सरकार को, उस पर वो लोग का काम चालू है। इसके अलावा भ्रष्टाचार और काला धन रोकने के लिए one person one bank account number मैंने प्रपोजल बना के मैंने भारत सरकार और रिजर्व बैंक को दिया था, जिसमें रिजर्व बैंक को मेरा प्रपोजल इतना पसंद आया कि उन्होंने मुझे पत्र दिया कि हम आपका प्रपोजल के ऊपर उनके जो एग्जामिनेशन कमेटी है उनको उन्होंने प्रपोजल भेजा है। तो ये मेरा जो कुछ संशोधन है, मेरा जो अचीवमेंट है, मैं देश को देना चाहता हूँ।
चलते चलते एक आखिरी सवाल है, आपके जो चाहने वाले लोग हैं, कहीं ना कहीं समाज के लोग भी हैं, दूसरे दोस्त भी होंगे, ऐसे लोग होंगे, तो उनसे उन्हें आप क्या संदेश देना चाहेंगे अपने लिए और देश के लिए?
मैं पूरी जनता से आह्वान करूँगा कि पाँच साल में एक ही बार आपको ऐसा मौका मिलता है कि आपका अपना नेता और अपना आपका, आपका भविष्य चुनने का आपको मौका मिलता है। आप अपना भिवंडी का विकास करना है, देश का विकास करना है, तो एक, एक आपके पास पाँच साल में एक, एक ही बार ऐसा मौका आता है कि आप अपने पसंद का नेता चुन सकते हैं। तो मेरा आपसे विनम्र आह्वान रहेगा कि मुझे एक बार ये भिवंडी का विकास करने के लिए, भिवंडी का सेवा करने के लिए और देश का सेवा करने के लिए मौका दे और मुझे वोट दे।
शुक्रिया। तो ये थे शंकर मुटकरी जी, इन्होंने आह्वान किया। ख़ास बात मैं भिवंडी शहर के दर्शकों से मेरी ये बात है, अपील भी, रिक्वेस्ट भी है कि आमतौर से देखा जाता है जब चुनाव आता है तो भिवंडी शहर से लगकर ढाबों पर, होटलों पर भीड़ बढ़ जाती है और उम्मीदवार को खींचकर वहाँ तक ले जाया जाता है। ठीक है, अगर आपके मन में है खाना खाना, एक रोटी खाना है तो खाइए, मगर अपने शहर के हित के लिए अच्छा, सही, पढ़ा लिखा उम्मीदवार चुनने का प्रयास भी कीजिए। इस वक्त मैं शंकर मुटकरी जी के साथ में हूँ। कैमरा ऑपरेट किया अरविंद जायसवाल ने, मैं खान फखरे आलम।
उत्तर प्रदेश के मऊनाथ भंजन का सूरज मार्का लाल तेल चोट, मोच, दर्द में बहुत ही लाभदायक, बहुत ही काम का। भिवंडी शहर में मिलने का ठिकाना याद रखें, फिरदौस परफ्यूमर्स, बाग फिरदौस मस्जिद के पास, चौथा निजामपुर, भिवंडी। मोबाइल नंबर आपके स्क्रीन पर।